आजकल यूरोप ट्रेंड में चल रहा है, लेकिन germany को आप ना भूलिए। germany आपको ऐसे मौके देता है जहां पर जाकर आप सेटल भी हो सकते हैं। चीजें थोड़ी तब्दील भी हुई हैं, थोड़े बहुत रूल जो हैं वो सभी कंट्रीज के तो हुए हैं, germany के भी हो गए हैं। अब सवाल ये खड़ा होता है कि वहां पर आपको फैसिलिटी क्या मिलेगी, आप जाएंगे तो स्पाउस को ले जा सकते हैं, बिल्कुल उसको लेकर भी सवाल पूछूंगा। और एक और चीज जो आपके जहन में और सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा ट्रेंड कर रही है, free education, free tuition fees, ये तमाम चीजें फिलहाल जहन में रहेंगी। Babli Joshi, country manager UK की, हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। बबली मैम, फिर से आपका स्वागत करता हूं मैम।
Thank you so much.
तो बबली मैम, आज हम germany की बात कर रहे हैं। germany बेस्ट ऑप्शन क्यों है? हालांकि यूरोप को लेकर आपसे सुना भी है और देखे भी हैं आपके शोज की कई चीजों के बारे में आप बोलती हैं, खुलकर बेबाकी से बताती हैं, ये बेहतर है, ये बेहतर नहीं है, लेकिन germany की पांच ऐसी खूबियां बता दें हमें।
तो सबसे पहले तो germany एक one of the strongest country है। अभी अगर मैं वर्ल्ड में germany की रैंक देखूं तो वो वर्ल्ड की थर्ड इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्गेस्ट कंट्री है, जिसकी वजह से एक बहुत ही ज्यादा पॉपुलर डेस्टिनेशन बन जाता है।
हम्म। ओके।
उसके अलावा अगर मैं बात करूं टेक्निकल, चाहे वो कोर्स को लेकर हो चाहे वो ब्रांड को लेकर हो, तो germany इटसेल्फ एक बहुत बड़ा ब्रांड है in terms of mechanical stream सबसे ज्यादा।
ओके। हम्म। हम्म।
तीसरी अच्छी बात यह है कि germany में सबसे ज्यादा और अच्छा जॉब सीकर वीजा मिलता है, which is for 18 months.
हम्म।
So अब जो रीसेंट रूल चेंज हुआ है germany का, वो रूल ये हुआ है कि अगर आप germany में पढ़ते हो और अपनी पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद दो साल के लिए germany में स्किल्ड कैटेगरी के अंदर अगर आप जॉब अप्लाई करते हो तो आपको स्ट्रेट अवे पीआर मिल जाता है।
हम्म। ओके। अच्छा, सीधा पीआर दे रहा है ये।
यस, उसके लिए लेकिन आपको दो साल under skilled category Job करना पड़ेगा germany में।
okay.
तो बाकी यूरोपियन कंट्री में अगर आप देखते हो तो आपको पांच साल रहकर स्किल्ड में जॉब करने के बाद लैंग्वेज टेस्ट कंप्लीट करने के बाद फिर आप अप्लाई करते हो।
अच्छा। हम्म। हम्म।
लैंग्वेज टेस्ट यस इंपॉर्टेंट है, वो रहेगा ही, बट उसके अलावा जो ड्यूरेशन है वो कम कर दिया है germany ने।
हम्म। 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 अब इंडिया में क्या है, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट यूथ है, ज्यादातर रुझान जो है वो विदेशों की तरफ जा रहा है। लोग कह रहे हैं कि अच्छा लाइफस्टाइल हो, अच्छी सैलरी हो, रहना सहना हमारा काफी अच्छा हो। germany का आप जिक्र कर रहे हैं, लेकिन अब जो germany के लिए बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए रूल्स कहा जा रहा है थोड़े बहुत तब्दील हुए हैं, आईएल्ट्स को लेकर, पीटीई को लेकर, क्या अपडेट है मैम?
हाँ जी बिल्कुल। अ, पहले germany में रूल ये था कि कोई भी स्टूडेंट जिन्होंने अपनी पढ़ाई इंग्लिश मीडियम से करी है, चाहे वो बैचलर्स डिग्री हो चाहे वो प्लस टू हो, उनके लिए आईएल्ट्स वेवर था और स्टूडेंट विदाउट आईएल्ट्स पीटीई जा सकता था पहले।
हम्म। ओके।
अब एम्बेसी ने रूल चेंज कर दी है।
हम्म।
अब एम्बेसी ये कह रहे हैं कि स्टूडेंट्स के पास आईएलटीएस होनी चाहिए एटलीस्ट 5.5 बैंड्स, चाहे आप बैचलर्स डिग्री के लिए जाओ चाहे मास्टर्स के लिए जाओ।
हम्म। ओके। हम्म हम्म।
यूनिवर्सिटीज में अगेन कुछ यूनिवर्सिटीज स्पेसिफिक है, वो आपको एडमिशन दे देंगे on the basis of MOI also, Duolingo, IELTS, PTE, but embassy की रिक्वायरमेंट ये है कि आपके पास में आईएलटीएस की सर्टिफिकेट होनी चाहिए।
hmm. अच्छा, ये चीजें कंपल्सरी कर गई हैं, इसके बिना नहीं चलना काम?
नहीं, अब थोड़ा सा रूल चेंज हो गया। यस, पीटीई के बेसिस पे काफी ज्यादा वीजाज आए हैं बिकॉज कुछ सर्टेन यूनिवर्सिटीज है जो पीटीई के बेसिस में आ, आपको इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट इशू कर देते हैं।
ओके। हम्म हम्म। हम्म।
सो अगर हम वो सर्टिफिकेट एम्बेसी को दे देते हैं तो बिना आईएल्स के भी बच्चा जा सकता है, बट पीटीई या आईएल्स दोनों में से एक इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट हमें चाहिए।
अच्छा। हम्म। हम्म। और Western Overseas भी तैयारी करवाता है, इस तरह के कोर्स करवा रहा है, आपका भी इंस्टीट्यूट है शायद?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। अभी अगर मैं बात करूँ Western Overseas, Western Overseas qualify करते हैं IELTS, PTE, Duolingo, TOEFL, German language, French language.
Okay। okay.
So हमारे अलग से एकेडमिक डिपार्टमेंट है जो सारा ये जितने भी लैंग्वेज रिक्वायरमेंट के रिलेटेड है एकेडमिक, वो सारा सर्विसेज ऑफर करते हैं स्टूडेंट।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। मैं यहाँ से जर्मन लैंग्वेज को पिक करूंगा।
हम्म।
अब कहा यह जाता है कि आप वहां पर जा रहे हैं, स्टडी आप कर रहे हैं, कोई कोर्स आप लेते हैं, तो जर्मन लैंग्वेज वहां की कंपल्सरी है, ऐसा भी है क्या?
germany में बेसिकली क्या होता है, नॉट ओनली इन germany, अभी मैं अगर यूरोप की बात करूं तो यूरोप में दो तरह की यूनिवर्सिटीज है, एक पब्लिक यूनिवर्सिटी है और एक प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है।
हम्म। ओके।
जितनी भी पब्लिक यूनिवर्सिटी के अंदर दो तरह के प्रोग्राम्स रन होते हैं, एक उनकी लोकल लैंग्वेज होती है और एक इंग्लिश होती है।
हम्म।
सो लोकल लैंग्वेज की जो पढ़ाई होती है उसमें लैंग्वेज मैंडेटरी है।
ओके।
सो germany में भी ऑब्वियसली you know दो तरह की यूनिवर्सिटीज हैं, उसमें दो तरह के प्रोग्राम्स हैं।
हम्म हम्म।
पब्लिक यूनिवर्सिटीज में यूरोप में बेसिकली क्या होता है, एजुकेशन फ्री होती है, ठीक है।
ओके।
तो उसकी वजह से अब germany पॉपुलर है in terms of German language, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो जर्मन लैंग्वेज के थ्रू से भी अपनी पढ़ाई कंप्लीट करने के लिए जाते हैं।
okay. अच्छा, पीआर मिलने में भी इजीएस्ट वे होता है, इजी रहता है अगर वहां की जर्मन लैंग्वेज आपको आती है तो?
जी बिल्कुल, आपको एनी विच वेज कल को अगर आप germany में पीआर लेने का सोचते हो तो आपको German language up to B two level required है।
ओके। हम्म।
सो, अभी अगर आप लैंग्वेज सीख लेते हो तो आपके लिए एक एडिशनल बेनिफिट हो जाएगा, not only in terms of education but also day to day life में, क्योंकि germany में जर्मन लैंग्वेज काफी ज्यादा बोला जाता है।
अच्छा। हम्म hmm. हम्म हम्म।
उसके अलावा लेट सपोज अगर बच्चा कोई part time job opportunity search करता है, बिकॉज ऑब्वियसली अगर आप स्टडी में हो तो आपको ट्वेंटी आवर्स वर्क राइट मिलता है।
ठीक है। हम्म।
सो, अभी अगर आपको लैंग्वेज आती है तो आपको जॉब सिक्योर करने के लिए इजी हो जाता है।
और एजुकेशन भी फ्री है कुछ इंस्टीट्यूट में। क्या आप ऐसे बच्चों को भी जो गरीब बच्चे हैं उनको इस और भी भेजते हैं?
हाँ जी बिल्कुल, germany में बेसिकली क्या है, आपको दो तरह के प्रोग्राम्स मिलते हैं, एक जर्मन टॉट के थ्रू, एक इंग्लिश टॉट के थ्रू।
हम्म हम्म।
सो लेट्स सपोज अगर किसी बच्चे ने अब germany में मास्टर्स पढ़ने जाना चाहता है, उसके पास चार साल की डिग्री है और अबव सेवेंटी परसेंट है, आईएलटीएस में overall six six point five bands हैं, तो वो स्टूडेंट free education के अंदर अप्लाई कर सकते हैं।
ठीक है। ओके। हम्म अच्छा।
ठीक है, तो इंग्लिश में थोड़ा सा कंपटीशन uh, ज्यादा है, reason being obviously free education है तो वर्ल्ड वाइड से एप्लीकेशन आती है।
हम्म। ओके।
बट अगर कोई बच्चा जर्मन लैंग्वेज सीख कर अपना बी टू लेवल करके जर्मन टॉट के थ्रू अप्लाई करता है विद 65 परसेंट ऑल्सो, तो बच्चों को आराम से एडमिशन मिल जाता है free education में।
हम्म। हम्म हम्म। फंड डिमांड क्या है मैम और डॉक्यूमेंटेशन क्या चाहिए germany के लिए?
सो, germany के केस में सर आपको uh, जो फाइनेंशियल है टुवर्ड्स लिविंग एक्सपेंस वो आपको ब्लॉक करना पड़ता है।
ओके।
जैसे आपने सुना होगा कनाडा में जीआईसी है, राइट?
ठीक है।
सो सेम वे में germany में ब्लॉक अकाउंट है।
हम्म जी।
तो ब्लॉक अकाउंट अब रिसेंट जो अपडेटेड है दैट इज 11,256 यूरोज।
हम्म। हम्म।
इसको आपको ब्लॉक करना है किसी भी जर्मन बैंक में।
हम्म।
जब बच्चा germany पहुंच जाएगा उसके बाद आप एवरी मंथ उस अकाउंट से एक पर्टिकुलर अमाउंट डिसबर्स करते हो टुवर्ड्स योर लिविंग।
हम्म। अच्छा ओके।
उसके अलावा आपके पास में अगर फंड है तो आप शो कर सकते हो, अगर नहीं भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म। हम्म।
उसके अलावा जो भी आपके स्पॉन्सर है उनकी दो से तीन साल की इनकम टैक्स रिटर्न लगेगी, that's it.
और जॉब सीकर वीजा भी आजकल ट्रेंड चल रहा है, उसमें क्या रूल रेगुलेशन है, क्या कुछ तब्दीलियां हैं, कितने टाइम के लिए वो मिलता है मैम?
हाँ जी। सो germany का रूल ये है कि जब आपकी स्टडी कंप्लीट हो जाती है, चाहे आप बैचलर्स लेवल में जा रहे हो चाहे आप मास्टर्स लेवल में जा रहे हो, आपकी पढ़ाई कंप्लीट होने के बाद आपको जर्मन गवर्नमेंट 18 मंथ्स का जॉब सीकर वीजा देते हैं।
ओके। जी। हम्म हम्म। हम्म
So that job seeker visa is valid in entire Schengen.
Okay.
आप चाहे germany में अपने लिए जॉब सिक्योर करो या फ्रांस में कर लो, नीदरलैंड्स में कर लो, डेनमार्क में कर लो, कोई भी शेंगेन में जाके आप अपना जॉब सिक्योर कर सकते हो।
हम्म। ओके। अच्छा, कल को मान लीजिए, ठीक है, जॉब सीकर वीजा ले लिया, जॉब भी मिल गई, कल को पीआर के लिए अप्लाई करते हैं तो वो रास्ता क्या है, ये कितना गैप है मैम?
सो पीआर अप्लाई करने के लिए germany का जो रिसेंट अपडेट है वो ये है कि आपको जर्मन लैंग्वेज सर्टिफिकेट चाहिए Up to B two level.
okay.
उसके अलावा अगर आपके पास में स्किल्ड कैटेगरी जॉब है और आप दो साल से स्किल्ड कैटेगरी जॉब के अंदर जॉब कर रहे हो तो आप डायरेक्टली पीआर अप्लाई कर सकते हो।
हम्म। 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 स्पाउस वेलकम करता है germany?
Spouse as a student बिल्कुल नहीं करता है, because as a student आप अपने स्पाउस को नहीं लेके जा सकते।
okay.
बट लेट सपोज कल को आपको वहां पे जॉब मिल जाता है, आप जॉब में हो, देन ऑफ कोर्स आप अपने स्पाउस को बुला सकते हो एज अ डिपेंडेंट।
हम्म। हम्म। ओके, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो बबली जोशी जी हमारे साथ जुड़ी थी।
Thank you.
तो germany को लेकर क्या कुछ ऑप्शन है आपने देखा सुना, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, लेकिन फिर भी कोई डाउट है तो नीचे नंबर दिया है, बबली जी से सीधा आकर ऑफिस में लिए। नमस्कार।